आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम देखने वाले हैं Chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Which of the following is used for artificial rain? Silver nitrate, zinc oxide, silver iodate, lead oxide. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है option 3 silver iodate. Silver iodate जो है इसे यूज किया जाता है फॉर आर्टिफिशियल रेन। क्या होता है, जो क्लाउड्स होते हैं, जो स्काई में जो क्लाउड्स होते हैं, यहाँ पे क्या होता है, एयरप्लेन से जो है सिल्वर आयोडेट का जो है छिड़काव किया जाता है, जिसके बाद क्या होता है, रेन होता है, ठीक है, जिसके बाद जो है ये बारिश होता है। तो ये जो है ये आर्टिफिशियल रेन होता है, नेचुरली ये रेन नहीं होता है, ठीक है। तो क्लाउड सीडिंग के लिए जो है सिल्वर आयोडेट यूज किया जाता है, जिसके बाद जो है आर्टिफिशियल रेन होता है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Crimson red light produce while burning of cracker is due to strontium, barium, iron, potassium. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन 1 स्ट्रॉन्टियम। तो क्रिम्सन रेड कलर जो है फटाके में जो है फायरवर्क्स में जो इमिट करते हैं जब ये फटते हैं तो वो किस लिए होता है, due to the presence of strontium. Deepawali में आपने देखा होगा जब फटाके फटते हैं आसमान में तो वहां पे देखिएगा बहुत सारे अलग अलग कलर इमिट करते हैं, रेड, ग्रीन, येलो, ये सब अलग अलग कलर इमिट करते हैं। तो रेड कलर जो प्रोड्यूस करता है it is due to strontium. और ग्रीन कलर जो होता है ये भी याद रखिए, ग्रीन कलर जब इमिट करते हैं फटाके जब फटते हैं तो ये होता है due to the presence of barium. तो ग्रीन कलर जो होता है ये due to the presence of barium, और क्रिम्सन रेड कलर जो होते हैं ये due to the presence of strontium. तो ये बिल्कुल आपको अलग अलग याद रखना है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which statement on true solution is correct? They are heterogeneous solution. The solute particle and solvent molecule cannot be distinguished even under microscope. The solute particle and solvent molecule can be distinguished. None. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है option 2, the solute particle and solvent molecule cannot be distinguished even under microscope. इसका एक एग्जांपल लेके देखते हैं, जैसे सॉल्ट NaCl ले लेते हैं और एक बीकर में वाटर ले लेते हैं, ठीक है। तो सॉल्ट को जब हम इसमें डिसॉल्व कर देंगे, कंप्लीटली वाटर के साथ मिला देंगे तो कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाएगा, तो इसे हम कहेंगे ट्रू सॉल्यूशन। अब जो है सॉल्यूट पार्टिकल्स जो है इसमें दिखाई भी नहीं देंगे अंडर माइक्रोस्कोप, तो इसे हम ट्रू सॉल्यूशन कहेंगे। और ट्रू सॉल्यूशन जो होता है ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर नहीं होता है, हेट्रोजीनियस सॉल्यूशन नहीं होता है, ये होमोजीनियस सॉल्यूशन होता है, ये आप याद रखना। इसके साथ साथ ट्रू सॉल्यूशन जो होता है इसमें क्या होता है, सॉल्यूट पार्टिकल और सॉल्वेंट मॉलिक्यूल जो है कंप्लीटली मिक्स हो जाते हैं और सॉल्यूट पार्टिकल्स जो है इसमें माइक्रोस्कोप में भी आपको दिखाई नहीं देते हैं। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Vulcanization of rubber is done by adding sulphur, magnesium, lead, potassium. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन 1 सल्फर। सल्फर जो है इसे ऐड किया जाता है in vulcanization of rubber. Sulphur या सल्फर कंपाउंड जो है इन्हें ऐड किया जाता है during vulcanization of rubber. Rubber जो ऑब्टेन होता है तो ये बहुत ही स्टिकी और सॉफ्ट होता है, तो इसे जो है इलास्टिसिटी और स्ट्रेंथ देने के लिए जो है सल्फर इसमें ऐड किया जाता है और इस प्रोसेस को पूरा कहा जाता है वल्कनाइजेशन ऑफ रबर। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Wood furniture are coated with which of the following to prevent termites? Zinc chloride, zinc phosphide, zinc oxide, zinc nitrate. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन 1 जिंक क्लोराइड। तो जिंक क्लोराइड यूज किया जाता है, जिंक क्लोराइड का जो है कोटिंग दिया जाता है लकड़ी के ऊपर में ताकि उसमें दीमक ना लगे। तो ये आपको याद रखना है, बेसिकली जो कंपाउंड यूज किया जाता है यहाँ पे यह है जिंक क्लोराइड। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which is used as marker during election? Lead oxide, silver iodate, silver nitrate, lead nitrate. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन 3 सिल्वर नाइट्रेट। तो सिल्वर नाइट्रेट ये बिल्कुल याद रखें, सिल्वर नाइट्रेट जो है इसे यूज किया जाता है टू मार्क। जब आप वोट देने जाते हैं, वोट जब देने जाते हैं तो देखिएगा आपके फिंगर में जो है एक मार्क बना दिया जाता है, ठीक है, ताकि आपको आइडेंटिफाई किया जा सके कि आपने वोट दे दिया है।
तो फिंगर में जो मार्क किया जाता है नेल्स और स्किन के ऊपर में, तो ये जो कंपाउंड होता है ये होता है सिल्वर नाइट्रेट। तो यहाँ पे आपको याद रखना ये जो कंपाउंड है ये क्या है, सिल्वर नाइट्रेट। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Excess of which metal in human being cause disease called Wilson. तो विल्सन नामक जो डिजीज होता है ये किस वजह से होता है, कौन से मेटल के एक्सेस हो जाने से ह्यूमन बीइंग के बॉडी में विल्सन नाम का जो है ये डिजीज होता है। माइका, आयरन, जिंक, कॉपर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है कॉपर। तो यहाँ पे बेसिकली आपको याद रखना है, यहाँ पे जो है कॉपर का, कॉपर अगर एक्सेस हो जाए बॉडी में तो विल्सन नामक जो है ये डिजीज होता है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which acid is called oil of vitriol? Nitric acid, hydrochloric acid, sulphuric acid, carbonic acid. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन थ्री सल्फ्यूरिक एसिड। तो सल्फ्यूरिक एसिड को ऑयल ऑफ विट्रियोल क्यों कहा जाता है, इसके पीछे का फंडा क्या है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। तो जो सल्फ्यूरिक एसिड है इसे कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, इसे आयरन सल्फेट से ऑब्टेन किया जाता है। ठीक है, ये आप याद रखना, आयरन सल्फेट से इसे ऑब्टेन किया जाता है और उसे आयरन सल्फेट जो है इसे कहा जाता है ग्रीन विट्रियोल। ये नाम आप याद रखिएगा, आयरन सल्फेट जो है इसे कहा जाता है ग्रीन विट्रियोल। और यहाँ से ऑब्टेन किया जाता है। जब इसे ऑब्टेन कर लिया जाता है तो ये ऑयली और डेंसर होता है। ये लिक्विड जो ऑब्टेन किया जाता है सल्फ्यूरिक एसिड का, ये जो है ऑयली और डेंसर होता है और इसी वजह से इसका नाम रखा गया है ऑयल ऑफ विट्रियोल। तो ये आप याद रख सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which metal is kept under kerosene oil? Potassium, sodium, phosphorus, caesium. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन टू सोडियम। सोडियम जो है इसे रखा जाता है केरोसिन ऑयल के अंडर में रखा जाता है। क्यों? जब ये मॉइस्चर या ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो जो है ये बहुत ज़्यादा हीट रिलीज करता है, जिसके वजह से इसे केरोसिन ऑयल के अंडर में रखा जाता है। तो ये नाम बिल्कुल आप याद रखें, सोडियम जो है इसे स्टोर किया जाता है अंडर केरोसिन ऑयल। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Excess of which metal in human being cause disease called siderosis? Mica, iron, zinc, copper. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन टू आयरन। आयरन अगर बॉडी में एक्सेस हो जाए तो जो डिजीज होता है उसका नाम है साइड्रोसिस, और इसके डेफिशिएंसी से भी एक डिजीज होता है जिसका नाम है एनीमिया। तो दोनों आप याद रखें, आयरन अगर एक्सेस हो जाए बॉडी में तो जो डिजीज होता है वो है साइड्रोसिस, और इसके डेफिशिएंसी से जो डिजीज होता है वो है एनीमिया। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। To avoid melting of ice which of the following is used? Gelatin, glycol, zeolite, none. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन वन जिलेटिन। जिलेटिन जो है इसे यूज किया जाता है to avoid melting of ice. Ice cream में भी जो है जिलेटिन यूज किया जाता है टू अवॉइड मेल्टिंग। चलिए आप नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mixture of carbon monoxide and nitrogen gas is called tear gas, laughing gas, producer gas, water gas. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है option three producer gas. Producer gas जो है ये मिक्सचर है कार्बन मोनोक्साइड और नाइट्रोजन गैस का। वाटर गैस जो है किसका मिक्सचर है? कार्बन मोनोक्साइड और हाइड्रोजन का। ठीक है, ये आप याद रखिएगा, वाटर गैस जो है ये मिक्सचर है कार्बन मोनोक्साइड और हाइड्रोजन का। और टीयर गैस और लाफिंग गैस जो है इसे हमने डिस्कस किया था Chemistry पार्ट वन और पार्ट टू में, जिसमें हमने हंड्रेड क्वेश्चन टोटल डिस्कस किया था। तो आपने अगर Chemistry पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखा है तो बिल्कुल उस वीडियो को बिल्कुल देख लें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Non stick cooking utensil are coated with germanium, cadmium, Teflon, silicon. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन थ्री टेफ्लॉन। टेफ्लॉन जो है इसे यूज किया जाता है जो नॉन स्टिक कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं उसमें जो कोटिंग दिया होता है ब्लैक कलर का या किसी भी कलर का कोटिंग दिया होता है वो बेसिकली क्या होता है, टेफ्लॉन होता है। तो नाम इस, इसे याद रखें जो है ये टेफ्लॉन यूज किया जाता है। और टेफ्लॉन का जो केमिकल नेम है ये भी बिल्कुल याद रखें, क्योंकि कभी-कभी टेफ्लॉन हो सके ऑप्शन में ना दिया हो तो इसका जो केमिकल नेम है यह है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन। याद रखिएगा टेफ्लॉन का जो केमिकल नेम है यह है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is lightest metal? Magnesium, lithium, boron, aluminium. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यह है ऑप्शन टू लिथियम। लिथियम जो है लाइटेस्ट मेटल है, इसका डेंसिटी जो है वाटर से भी आधा है और लिथियम जो है ये हाईली रिएक्टिव और फ्लेमेबल है, इसके वजह से इसे जो है मिनरल वाटर में रखा जाता है। इवन जब इसे मिनरल वाटर में रखा जाता है तब भी ये फ्लोट करता है, इसका डेंसिटी क्योंकि बहुत ही कम है और ये लाइटेस्ट मेटल है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not an alloy? Steel, zinc, bronze, brass. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन टू जिंक। जिंक जो है ये किसी का एलॉय नहीं है, ये जो है मेटल, सिंगल मेटल है। एलॉय किसे कहते हैं? जो दो मेटल के कॉम्बिनेशन से बनता है उसे हम एलॉय कहते हैं, ठीक है। जैसे ब्रोंज, ब्रोंज जो है किसका एलॉय है? ब्रोंज जो है ये एलॉय है कॉपर और टीन का। ब्रास जो है ये एलॉय है कॉपर और जिंक का। स्टील जो है एलॉय है आयरन एंड कार्बन का, ठीक है। याद रखिएगा आयरन एंड कार्बन, ये जरूरी नहीं है अगर एलॉय है तो दोनों ही मेटल हो, जैसे स्टील है तो आयरन जो है ये मेटल है, कार्बन जो है नॉन मेटल है, लेकिन स्टील जो है ये स्ट्रॉन्गेस्ट एलॉय है। अगर हम बात करें स्टेनलेस स्टील का तो स्टेनलेस स्टील जो है ये क्रोमियम और आयरन का जो है ये एलॉय है, तो याद रखिएगा ये बिल्कुल स्ट्रॉन्गेस्ट एलॉय अगर पूछा जाए तो वो स्टील है, और यहाँ पे जिंक जो है ये एलॉय नहीं है, बाकी सारे यहाँ पे एलॉय हैं। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which acid is produced in human stomach which help in digestion? Acetic acid, hydrochloric acid, nitric acid, carbonic acid. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है option two hydrochloric acid. Hydrochloric acid जो है हम सबके स्टोमक में जो है ये जनरेट होता है और जो कि हेल्प करता है इन डाइजेशन। ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, फिर भी ये जो है ह्यूमन स्टोमक में जो है ये जनरेट होता है और ये हेल्प करता है इन डाइजेशन। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mercury does not form amalgam with gold, silver, iron, zinc. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन थ्री आयरन। तो आयरन के साथ जो है मर्क्यूरी एमलगम फॉर्म नहीं करता है। मर्क्यूरी एक ऐसा मेटल है जो कि सारे मेटल के साथ जो है एमलगम फॉर्म करता है। बेसिकली क्या होता है, अगर इसे किसी मेटल के साथ रख दिया जाए तो उसके साथ उसको जो है ये डिफ्यूज करके उसके साथ बेसिकली मिक्स कर जाता है और उसके साथ जो है एलॉय फॉर्म करता है। तो मर्क्यूरी जो है लगभग सारे मेटल के साथ एमलगम फॉर्म करता है। कुछ एक्सेप्शन हैं जिनके साथ ये नहीं करता है, जैसे आयरन, प्लेटिनम, उसके बाद टंगस्टन, इनके साथ जो है ये मर्क्यूरी एमलगम फॉर्म नहीं करता है। कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन बनता है, आयरन के बोतल में क्यों मर्क्यूरी को रखा जाता है, क्योंकि उसके साथ एमलगम फॉर्म नहीं करता है, इसके वजह से आयरन के बोतल में जो है मर्क्यूरी को स्टोर किया जाता है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Detergents use for cleaning cloth and utensil contains nitrates, bicarbonate, sulphonates, bismuthates. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन थ्री सल्फोनेट्स। तो सल्फोनेट्स जो है ये बेसिकली यूज किए जाते हैं जितने भी डिटर्जेंट्स हैं। सल्फोनेट क्यों यूज किए जाते हैं, क्योंकि ये जो है मिक्स हो जाता है, इजीली मिक्स हो जाता है वाटर में। और डिटर्जेंट का ये खासियत है कि ये हार्ड वाटर और जो है सॉफ्ट वाटर दोनों के साथ ही ये जो है फोम क्रिएट करता है, दोनों के साथ ही मिक्स हो जाता है। सोप जो है ये हार्ड वाटर के साथ जो है फोम क्रिएट नहीं करता है, फोम जो है ये जनरेट नहीं करता है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is used as lubricant?
Phosphorus, graphite, silica, iron oxide. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन टू ग्रेफाइट। ग्रेफाइट जो है इसे यूज किया जाता है एज लुब्रिकेंट। ग्रेफाइट बेसिकली जो है ये बहुत सॉफ्ट और स्लिपरी होता है, जिसकी वजह से इसे लुब्रिकेंट के तौर में जो है यूज किए जाते हैं मशीन्स में। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When water is called heavy water, water को हेवी वाटर कब कहा जाएगा? When density of water is more, when it does not mix with normal water, when it contains heavier isotope of hydrogen, when it contains more hydrogen atoms than normal water. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है option three, when it contains heavier isotope of hydrogen. Basically heavy water का जो फॉर्मूला होता है ये क्या होता है, डी टू ओ। इसमें जो है ड्यूटेरियम ऑक्साइड होते हैं। ड्यूटेरियम जो है ये क्या है, एक आइसोटोप है हाइड्रोजन का, और ये हाइड्रोजन का जो आइसोटोप है इसका मास जो है ये डबल है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मास से ये डबल है, इसी वजह से जो है इसे कहा जाता है हेवी वाटर। तो ड्यूटेरियम प्रेजेंट होता है जो कि एक आइसोटोप है हाइड्रोजन का, ठीक है। When it contains heavier isotope of hydrogen तब इसे कहा जाएगा, वो एक वाटर को कहा जाएगा it is a heavy water. चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Marsh gas is nitrogen, methane, butane, ethane. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन टू मीथेन, ठीक है। मार्श गैस जो है ये बेसिकली क्या है, मीथेन है। जो मेजर क्वांटिटी में मार्श गैस में होता है वो होता है मीथेन। कुछ इसमें अमाउंट में हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड भी होते हैं, लेकिन जो मेजर क्वांटिटी में होता है वो होता है मीथेन। तो वीडियो यहीं तक था। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए all the best, thank you.